Welcome friends, Acharyam पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज इस विज्ञापन में हम चर्चा करेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के बारे में। दोस्तों, यहाँ पे स्टार्ट डेट जो है इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन का ये है 21 फरवरी 2024 और लास्ट डेट रहेगी 20/3/2024 और इसके लिए hard copy application receiving date रहेगी 28 मार्च 2024 लास्ट डेट। इसमें दोस्तों ऐसा रहेगा कि जो पोर्टल है उसमें आप पहले एप्लीकेशन सबमिट करेंगे, उसका प्रिंट आउट निकालेंगे और जो एड्रेस इसमें दिया है आगे हम देखेंगे उसमें आपको 28 मार्च 2024 के पहले भेजना होगा। Nature of employment regular permanent भर्ती है। नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 88। स्केल दिया हुआ है एकेडमिक पे लेवल 10, सत्तावन हज़ार सात सौ से एक लाख बयासी हज़ार चार सौ का और पोस्ट है असिस्टेंट प्रोफेसर की। दोस्तों, हम इसमें देखेंगे कौन-कौन सी सब्जेक्ट में वैकेंसी निकली है और ये वैकेंसी कहाँ की है। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, मध्य प्रदेश में जो मध्य प्रदेश की पहली यूनिवर्सिटी है डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर, जो अब सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे ये एडवर्टाइजमेंट प्रकाशित किया गया है असिस्टेंट प्रोफेसर का। इसमें मैंने यहाँ पे चर्चा की। अब आप यहाँ पे देख लें संबंधित सब्जेक्ट और डिपार्टमेंट, कौन-कौन से सब्जेक्ट पे पोस्ट वैकेंट हैं। टोटल पोस्ट यहाँ पे 88 हैं। तो यहाँ पे library information science, fine art, ancient Indian history, economics, philosophy, psychology, political science, sociology, social work, फिर आपका English language, Hindi, anthropology, criminology, forensic science, general applied geography, applied geology, pharmaceutical science, botany, biotechnology, microbiology, zoology, computer science and application, mathematics, statistics, physics, business management, law, yogic science, adult education, education, chemistry, centre for studies and indigenous knowledge. इसमें कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। टोटल वैकेंसी है 88। दोस्तों, यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन लगभग सबकी सेम ही रहेगी, लेकिन मैं आपको यहाँ पे समराइज कर दूँ कि संबंधित सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री होनी चाहिए अथवा आपके पास नेट स्लेट सेट हो या पीएचडी डिग्री हो। ये यहाँ पे मुख्य रूप से दिया हुआ है। नेट स्लेट सेट के अलावा अथवा में यदि आपके पास पीएचडी डिग्री है और साथ में मास्टर डिग्री है तो आप संबंधित सब्जेक्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। फिर भी आप ये नोटिफिकेशन, इसका जो यहाँ पे इंस्ट्रक्शन एलिजिबिलिटी वाला दिया हुआ है, ये आप बहुत अच्छे से पढ़ लें और समझ लें, इसके बाद ही फॉर्म अप्लाई करें।
इसमें दोस्तों कुछ का कॉमन दिया हुआ है, जो ये आपका assistant professor in department and centre, इसके लिए एलिजिबिलिटी ए और बी करके दिया है। और इसके लिए जैसे fine arts and performing arts के लिए है तो यहाँ भी एलिजिबिलिटी ए आर बी करके दिया है, ए अथवा बी। जैसे यहाँ पे फार्मास्यूटिकल साइंस के लिए देखें, फार्मास्यूटिकल साइंस के लिए तो बी फार्मा होना चाहिए, फार्मेसी काउंसिल में रजिस्ट्रेशन होना चाहिए और first class master degree in appropriate branch, मतलब फार्मास्यूटिकल साइंस में मास्टर डिग्री होनी चाहिए। यहाँ पे पीएचडी या ऐसा कुछ नहीं दिया हुआ है। इसी तरह बिजनेस मैनेजमेंट में आप देखें तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए and master degree business administration में, जैसे P G D M, C A I C W M com with first class master degree. तो ये आप इसको अच्छी तरह से देख लें। इस तरह इसमें जो टोटल वैकेंसी है दोस्तों अट्ठासी है। और सबसे बड़ा जो क्वेश्चन निकलता है कि रिलेवेंट कंसर्न अथवा एलाइड सब्जेक्ट क्या होते हैं, तो यहाँ पे स्कूल नेम दिया हुआ है, फिर डिपार्टमेंट दिया है, फिर उसके कंसर्न सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं, रिलेवेंट सब्जेक्ट कौन कौन से हैं और एलाइड सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं जिसके लिए आप यहाँ पे एलिजिबल होंगे। तो ये पूरा यहाँ पे चार्ट दिया हुआ है, आप देख सकते हैं और अपनी एलिजिबिलिटी निर्धारित कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको ये लिंक दी हुई है, इस लिंक के माध्यम से आपको रजिस्ट्रेशन करना है और ये सी यू चयन पोर्टल है, C U R E C Samarth dot A C dot in. और रजिस्ट्रेशन करने के बाद केयरफुली आप इसका एडवर्टाइजमेंट पढ़ें और उसके बाद आप फॉर्म भरें। फॉर्म सबमिशन के बाद आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से आपको जो भी प्रिंट आउट निकालेंगे एप्लीकेशन सबमिशन का, वो आप ये इस जगह पे आपको भेजना होगा। रजिस्ट्रार डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर, मध्य प्रदेश 470003 इंडिया। और इधर अपना नाम लिखेंगे। फीस की बात करें तो अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए हज़ार रुपये और एससी एसटी पीडब्ल्यूबीडी और वुमन कैंडिडेट्स के लिए ये रहेगा पाँच सौ रुपये। ऑनलाइन मोड पे ही भरना होगा। यदि आप कहीं जॉब कर रहे हैं तो वहाँ से आपको एनओसी भी देनी होगी। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें इसमें दी हुई हैं, मुख्य मुख्य चीज़ें मैंने यहाँ पे डिस्कस कर दी है। आप ये जो अपली जो पीडीएफ है आप डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय के रिक्रूटमेंट साइट में जाके देख सकते हैं, अथवा मैं कुछ देर से अपलोड कर दूंगा acharyam टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ से भी आप डाउनलोड करके देख सकते हैं। मिलते हैं नए नोटिफिकेशन में। आप सबका दिन शुभ हो। धन्यवाद।